Hello दोस्तों नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त दुर्गा। दोस्तों आपका अपने YouTube चैनल NAYA JAANKARI में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों जैसा कि मैं आपको इसमें स्क्रीन पे दिखा रहा हूं, यदि आपके पास Epson का L3110 प्रिंटर है और दोस्तों उसमें आपका ठीक है प्रिंट नहीं हो रहा है, ठीक है प्रिंट नहीं हो रहा है और दोनों जो लाइट है ब्लिंक हो रही है, यहाँ पे देखिए पावर जो बटन है वो ब्लिंक हो रहा है और उसके बाद ये लास्ट में दो बटन है इंक का, वो भी दोस्तों यदि ब्लिंक हो रहा है बार बार और कुछ भी प्रिंट नहीं हो रहा है तो आप उसका सोल्यूशन कैसे कर सकते हैं रीसेट सॉफ्टवेयर के माध्यम से, ठीक है, अपने पीसी से कर सकते हैं, लैपटॉप से कर सकते हैं। आपको इसके लिए आपके जो है प्रिंटर को दोस्तों सर्विस केयर में ले जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। कभी-कभी दोस्तों ऐसे प्रॉब्लम में हम यदि सिस्टम से या फिर लैपटॉप से प्रिंट देते हैं कमांड के माध्यम से तो वो प्रिंट हो जाता है, लेकिन फ़ोटोकॉपी करना चाहे या फिर कोई फाइल का कॉपी करना चाहे दोस्तों तो कॉपी नहीं होता है। तो इसके लिए दोस्तों आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। चलिए मैं आपको सिस्टम के मा-, सिस्टम में एक सॉफ्टवेयर उपलब्ध कराता हूँ, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया हुआ है, मिल जाएगा। दोस्तों आपको बहुत सारे यूट्यूब में वीडियो मिल जाएंगे इस सॉल्यूशन को सॉल्व करने के लिए और आपको बताए, बताएंगे भी और सही हो भी जाएगा, लेकिन दोस्तों आपको सॉफ्टवेयर उपलब्ध नहीं कराएंगे। तो मैं दोस्तों आपको सॉफ्टवेयर सहित सॉल्यूशन बता रहा हूं, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर के पाँच एम बी का सॉफ्टवेयर है डाउनलोड कर लीजिए, जेन्युइन सॉफ्टवेयर है और मैं जैसा बताऊंगा दोस्तों उस प्रकार से आप उसको एक्टिवेट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं एक बार आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे मैं पेपर डालकर एक बार कॉपी करता हूँ और दिखाता हूँ कॉपी नहीं होता है, क्योंकि जब तक ये लाइट ब्लिंक कर रही है नहीं होता है। तो इसका सॉल्यूशन कैसे करें मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बता रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आप इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो आपको एक सॉफ्टवेयर का लिंक मिल जाएगा जो कि उपलब्ध करा दिया गया है l3110 का, ठीक है। उसको डाउनलोड कर लीजिए और उसको आप सिस्टम में देखेंगे तो इस प्रकार से दिखाई देगा। उसके अंदर आपको तीन फोल्डर्स मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, अ, फर्स्ट जो है, अ, जो सॉफ्टवेयर का है उसमें जाएंगे और यहाँ पे एड प्रोग्राम, ठीक है, एड प्रोग करके है, उसमें क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई देगा। ओके करेंगे दोस्तों तो ये कहीं और पे इंस्टॉल है बताएगा। तो आपको ये जो वाला आईडी है, देखिए यूअर, अ, जो मशीन आईडी है दोस्तों, इसको आपको नोट करना है, ठीक है। इसको आप एक कॉपी पेन लेकर के या फिर, अ, वर्ड फाइल या नोट पैड जो भी लेना है आप, अ, इसको नोट करके रखिएगा, क्योंकि आप अपने सिस्टम में भी आपको डालना होगा। बहुत सारे दोस्तों यूट्यूब के वीडियो में आपको इसका सॉल्यूशन मिलेगा, जहाँ पे आपको क्रैक सॉफ्टवेयर उपलब्ध कराई जाएंगी और बहुत सारे जगहों पे दोस्तों आपको ये सॉफ्टवेयर खरीदने के लिए भी कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको जेन्युइन सॉफ्टवेयर उपलब्ध करा रहा हूँ फोकट में, फ्री में, डिस्क्रिप्शन में वह, अ, स्टेप बाय स्टेप दोस्तों इसका सॉल्यूशन भी बता रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले योर मशीन आईडी लिखा है, उसको आप नोट कर लीजिए, क्योंकि ये सॉफ्टवेयर आपके पीसी में रन कराना है, आपके पीसी में एक्टिवेट कराना है, ठीक है। तो यहाँ पे नोट कर लीजिएगा। नोट करने के बाद दोस्तों उसको सेलेक्ट करके कॉपी कर लीजिएगा, क्योंकि अभी आपको ज़रूरत पड़ेगा इसका।
तो अभी दोस्तों दूसरे के सिस्टम में रन दिखाया है, तो यहाँ पे नोट कर लीजिए, कॉपी कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों फिर से वो वो वाला फोल्डर में जाइएगा और अभी देखिए नीचे में की की जन है, ठीक है, की ज्ञान लिखा हुआ है, ठीक है। देखिए इस प्रकार से दिखा रहा है। ओके करेंगे, नोट कर लिए हैं। अब बैक करेंगे दोस्तों, उसके बाद की जनर, ठीक है, तो इसमें जाएंगे और नीचे में देखिए दोस्तों यहाँ पे है एक एक्स फाइल, उसको ओपन करेंगे दोस्तों तो इस प्रकार से दिखाई देगा। जहाँ पे देखिए यहाँ पे दोस्तों हमें लाइसेंस मैनेजर में क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए दो है, दोनों को पहले डिलीट करना है, ठीक है, दोनों को पहले डिलीट करना है। यहाँ पे ऊपर में डिलीट दिया है, डिलीट कर देंगे। उसके बाद इसको भी डिलीट कर देंगे। उसके बाद दोस्तों लेफ्ट कॉर्नर में एड लाइसेंस में क्लिक करेंगे। यहाँ पे कस्टमर नेम तो आपका अपना नाम लिख सकते हैं इसमें। सेकंड नंबर में दोस्तों कंपनी नेम, ठीक है, तो कंपनी नेम यहाँ पे कुछ भी नाम लिख सकते हैं, ऐसा नहीं है, कुछ भी आप नाम इसमें टाइप कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए हार्डवेयर आईडी, तो दोस्तों जो कॉपी किए हैं अपना पीसी का आईडी उसको पेस्ट करेंगे, उसके बाद ओके कर देंगे। यहाँ पे दोस्तों आपका जनरेट हो गया है, देखिए, ठीक है। उसमें क्लियर क्लिक करके ही दोस्तों जो ऊपर में है क्रिएट लाइसेंस, ठीक है दोस्तों, उसमें क्लिक करना है आपको। सब कुछ सही है। उसके बाद देख लीजिए ऊपर में दोस्तों क्रिएट लाइसेंस की में ओके करेंगे, सक्सेसफुल यहाँ पे आपका जनरेट हो गया है। देखिए यहाँ पे फोल्डर बन गया है, तो ओके यहाँ पे ओके कर देना है आपको। उसके बाद देखिए जो आपको फोल्डर है दोस्तों सबको क्लोज कर दीजिए, उसमें जाएंगे और चारों फाइल को कॉपी कर लेंगे। यहाँ से राइट क्लिक करके कॉपी कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कॉपी कर लेता हूँ और उसको वहाँ पे पेस्ट करना है। कहाँ पे, तो बैक करिए और जो दोस्तों सॉफ्टवेयर है प्रो एड प्रोग्राम वाला, वहीं पे आपको इसको पेस्ट करना है और रिप्लेस कर देना है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे आपको रिप्लेस कर देना है, तो ये आपके पीसी के लिए हो हो गया रेडी। उसके बाद दोस्तों एड प्रोग्राम वाले जो फोल्डर है उसको अभी डबल क्लिक करना है, ओपन करना है, तो अभी आराम से ओपन हो जाएगा, ठीक है। Application has been registered, okay करेंगे तो देखिए इस प्रकार से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करेंगे आपका प्रिंटर चालू होना चाहिए, यूएसबी कनेक्ट होनी चाहिए, ड्राइवर इंस्टॉल होनी चाहिए। ऑटो सिलेक्शन में चाहे तो रहने दें या फिर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यूएसबी प्रिंटर का नाम ओके कर देंगे, ठीक है। ओके करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए नीचे में पार्टिकुलर एडजस्टमेंट मोड में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों देखिए बहुत सारा प्रोग्राम सॉरी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन दिया हुआ है। तो आप देख लीजिए आपका जो है इंक वाला जो प्रॉब्लम है तो वो दोस्तों वेस्ट, देखिए वेस्ट इंक पेड काउंटर, ठीक है दोस्तों, इसमें ज़्यादातर होता है प्रिंटर में प्रॉब्लम ब्लिंक का। तो इसमें क्लिक करके दोस्तों ओके करेंगे, ओके करेंगे तो यहाँ पे देखिए दोनों को सिलेक्ट कर लेंगे और एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है। चेक करेंगे तो दोस्तों जो भी प्रॉब्लम है यहाँ पे प्रतिशत में दिखा देगा आपको। चेक करेंगे उसके बाद कुछ समय थोड़ा समय लगेगा। यहाँ पे देखिए दिखा देगा, फिर से सेलेक्ट करके दोस्तों इसको इनिशियलाइज कर देना है। उसके बाद आपका जो है प्रिंटर साफ हो जाएगा। देखिए ओके करेंगे, ओके करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे थोड़ा प्रोसेस लेगा। उसके बाद आपके जो है टर्न ऑफ करने के लिए बोलेगा, बंद करने के लिए बोलेगा, आपके प्रिंटर को बंद कर दीजिए। बंद के साथ करने के साथ साथ दोस्तों इसको ओके भी कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद फिर से ओके कर दीजिए और अब दोस्तों अपने प्रिंटर को ऑन करिएगा, ठीक है। ऑन करके फिनिश कर देंगे। इस प्रकार से दोस्तों आपका जो है ब्लिंक का प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगा। लेकिन दोस्तों कई बार होता है कि इसमें भी यदि आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको दूसरा ऑप्शन में जाना है दोस्तों, ठीक है। देखिए इतना में आपका परेशानी ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद आप एक बार फिर चेक कर लीजिएगा, ठीक है। इतने में दोस्तों आपका प्रॉब्लम है जो है सॉल्यूशन हो जाएगा। लेकिन ये दोस्तों यदि खुदा न खास्ता आपका जो है सॉल्यूशन, प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं होता है तो आप दोस्तों बैक करेंगे। देखिए मैं दिखा रहा हूँ आपको फिर से, इसको फिनिश कर देंगे और पुनः दोस्तों आपको दूसरे ऑप्शन में जाना है। देखिए हेड क्लीनिंग का है, लिंक सॉरी इंक चार्ज का है, शिपिंग सेटिंग का है, ठीक है। तो बहुत सारा दोस्तों सबको आप चाहे तो एक एक करके एक एक बार क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। इसमें देखिए ओके कर देते हैं तो ये हेड क्लीनिंग का है। यहाँ पे नीचे में आप सेलेक्ट करेंगे पावर इंक, ठीक है। इसमें क्लिक करके दोस्तों क्लीनिंग कर देंगे तो इसका भी समय लेगा। यहाँ पे जो है कितना समय लगेगा वो लिखा रहता है, दस मिनट पाँच मिनट का जो भी समय लेगा, तो उसको दोस्तों आपको इंतज़ार करके इसमें साफ़ कर सकते हैं। तो एक एक करके दोस्तों आप साफ़ कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो का सबसे बड़ी बात यह है कि आपको सॉफ्टवेयर भी उपलब्ध करा दिया गया है, वह भी वह स्टेप बाय स्टेप आपको कैसे साफ़ करना है, कैसे सही करना है, उसका सॉल्यूशन भी बताया हुआ है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप इस वीडियो के माध्यम से अपना पीसी को सही कर सॉरी अपना जो है Epson का l3110, वो दोस्तों जो भी मॉडल है l3110 ही नहीं l3120 भी आता है, जो भी मॉडल है मॉडल है दोस्तों इस के माध्यम से, इस सॉफ्टवेयर के माध्यम से साफ़ कर सकते हैं। और दोस्तों आपको प्रॉब्लम होता है फिर भी साफ़ नहीं होता है तो आप समझ जाइएगा कि आपके जो प्रिंटर है उसमें हार्डवेयर प्रॉब्लम है, ठीक है। फिर भी आपका लाइट यदि ब्लिंक कर रहा होगा तो आप समझ जाइए कि आपका जो है प्रिंटर डैमेज प्रॉब्लम है या फिर हार्डवेयर प्रॉब्लम है, ठीक है। दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। डिस्क्रिप्शन में आपको जो है सॉफ्टवेयर का लिंक उपलब्ध करा दिया गया है, डाउनलोड कर लीजिए। यदि दोस्तों कोई परेशानी होती है तो आप हमें कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, आपको सॉल्यूशन बताया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिएगा, इस प्रकार से ओके कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्लोज करेंगे दोस्तों और उसके बाद दूसरा जो प्रॉब्लम है स्टेटस में भी देख सकते हैं, ठीक है। ओके ओके देखिए ये क्लियर का स्टेटस बता रहा है, हो गया है। उसके बाद यहाँ पे क्लोज करेंगे और यहाँ पे दोस्तों इंक चार्ज को भी एक बार ओके कर देंगे। इस प्रकार से दोस्तों सबको एक एक बार आप क्लीन कर लीजिएगा, उसके बाद फिनिश में क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। जो भी प्रॉब्लम आपको होता है तो आप दोस्तों कमेंट करके इस वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको सॉल्यूशन बताया जाएगा। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको सॉफ्टवेयर भी उपलब्ध करा दिया गया है, डिस्क्रिप्शन में जाकर के डाउनलोड करके दोस्तों अपना प्रिंटर का रिपेयरिंग कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।